नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो sales manager profiles के लिए क्रैश कोर्स टाइप सीरीज बना रहे हैं हम पाँच सात वीडियोस की। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि एक sales manager relationship manager को अपनी लर्निंग को कैसे बिल्ड करना चाहिए। आज की वीडियो में हम आपकी sales manager या relationship manager की प्रोफाइल के बारे में डिटेल में जानेंगे और जो नेक्स्ट संडे वीडियो रिलीज होगा उस नेक्स्ट संडे की वीडियो में हम बताएंगे कि जब आप customer से फर्स्ट मीटिंग करने जाएं तो कौन-कौन सी बातें वहां पे डिस्कस करें, क्या-क्या पूछें उनसे, ताकि आपको एक बेसिक आइडिया रहे customer के बारे में, राइट। तो चलिए प्रोफाइल की responsibilities के बारे में शुरुआत करते हैं। तो जो sales manager होता है किसी भी bank में, वेरियस bank एंड एनबीएफसीज हैं, तो उनमें एसेट प्रोडक्ट में sales manager या relationship managers होते हैं। तो वो दो भागों में डिवाइडेड होते हैं। एक होते हैं पोर्टफोलियो मैनेजर्स, एक होते हैं फ्रेश या एक्विजिशन मैनेजर्स जिनको बोल देते हैं। तो जो रिटेल लोन्स हैं जैसे लैप हो गया, बीएल हो गया, ऑटो लोन्स हो गया, हाउसिंग लोन्स हो गया, उनके अंदर कोई पोर्टफोलियो मैनेजर टाइप की प्रोफाइल नहीं होती। उनके अंदर सारे के सारे एक्विजिशन मैनेजर या फ्रेश सोर्सिंग मैनेजर ही होते हैं। जो वर्किंग कैपिटल डिपार्टमेंट होता है, वर्किंग कैपिटल डिपार्टमेंट में कुछ बैंकों में ये दो सेपरेट सेपरेट प्रोफाइल्स होती हैं। एक होती है फ्रेश एक्विजिशन मैनेजर जो नए कस्टमर्स को ऑन बोर्ड करते हैं, bank के पास नए कस्टमर्स लेके आते हैं। एक पोर्टफोलियो मैनेजर्स होते हैं, पोर्टफोलियो माने जो एग्जिस्टिंग customer बेस है bank का, सिर्फ उनकी रिलेशनशिप्स को संभालते हैं, राइट। तो आजकल जो ट्रेंड चल रहा है मार्केट बैंकिंग सेक्टर का, तो उस ट्रेंड के अंदर ये दोनों प्रोफाइलों का सेपरेट सेपरेट होने का कुछ खास मीनिंग रह नहीं गया है। अब हर एक sales manager या relationship manager टेक्निकली दोनों तरह के ही काम करता है, पोर्टफोलियो का भी और फ्रेश एक्विजिशन का भी। तो इस, इस वजह से आपको इन दोनों एंगल से ही इस चीजों को समझना है। तो देखिए, जो अगर ब्रॉडली हम क्लासिफाई करें sales manager relationship manager profile को, तो चार भागों में उनका काम डिवाइडेड रहता है। एक होता है सोर्सिंग, कि नया केस लेके आना, नया business लेके आना। नए केस से मतलब है कि एक नया customer बिल्कुल जो bank के साथ कभी भी नहीं जुड़ा था, उस customer को ढूंढ के लेके आना। या हम बोल सकते हैं कि अगर आपका एग्जिस्टिंग केस है तो उसका एडिशनल लोन देना। तो सोर्सिंग का मतलब हो गया कि bank का एडिशनल business बने, bank की एडिशनल बुक बने, bank के एडिशनल लोन्स डिसबर्स हो, तो वो सोर्सिंग से मेरा मतलब है यहाँ पे। दूसरा काम होता है सोर्सिंग करने के बाद उसका प्रोसेसिंग करवा के उसके लोन को पास करवाना, लोन को सैंक्शन करवाना, पास करवाना, ताकि वो लोन के लिए मंजूरी लेना, राइट। तो जब लोन के लिए मंजूरी मिल जाए तो उसके बाद customer से एक्सेप्टेंस करवा के उसके सारे डॉक्यूमेंटेशन साइन करवा के उस लोन को उसके खाते में पैसे डालना customer के। डिसबर्समेंट से मतलब है customer से के खाते में पैसे डालना।
देन आती है आफ्टर सेल सर्विस। ये आफ्टर सेल सर्विस यूजली ज्यादा आपको वर्किंग कैपिटल डिपार्टमेंट में देखने को मिलती है। तो आफ्टर सेल सर्विसेज में क्या-क्या कवर्ड है मेरे व्यू में, तो वो मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड्स में आने वाली में बताऊंगा। तो जो मैं ये sales manager relationship manager profile बता रहा हूं, ये मैं अपने टेन इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस के साथ आपको पूरा कवर करने की कोशिश कर रहा हूं, जो मैंने प्रैक्टिकली देखा है बैंकिंग सेक्टर में उसके एंगल पे। तो कुछ व्यू पॉइंट्स मेरे खुद के हैं इसके अंदर, तो आप उसके अकॉर्डिंग इस चीज को समझिएगा, राइट। तो सबसे पहले हम सोर्सिंग से शुरुआत करते हैं। तो सोर्सिंग का मतलब मैंने आपको समझाया कि नया customer लेके आना या एडिशनल बुक बिल्ड करना, तो उससे सोर्सिंग का मतलब है। तो अब आप खुद को एक sales manager या relationship manager के कदमों में रख के देखिए कि आप एक bank में जॉब करने गए हैं और आपके बॉस ने आपको बोला कि भाई आपको दो करोड़ रुपए का business करना है, पांच नए कस्टमर्स ढूंढ के लेके आने हैं, तो आप वो नए कस्टमर्स ढूंढ के कहां से लेके आएंगे? ये कोई वो business तो है नहीं कोई बकेट सेलिंग का कि आप डोर टू डोर जाएंगे, लोगों के दरवाजे खटखटाएंगे और बोलेंगे कि भाई आप हमसे ये हमारा प्रोडक्ट खरीद लो। ये चीज तो होती नहीं है। तो ये एक प्रोफेशनल business है। तो इसके अंदर कैसे काम होता है, तो तीन चार तरह के सोर्सेज होते हैं जिसके थ्रू आप नए कस्टमर्स को अपने पास लेके आ सकते हो। तो उसमें से फर्स्ट एक एक्सटर्नल सोर्स होता है। एक्सटर्नल सोर्स मतलब वो लोग जो bank के बाहर काम कर रहे हैं, कुछ सी एस, सी एस, कुछ प्रोफेशनल्स, लॉयर्स, कुछ bank के बाहर काम कर रहे होते हैं। तो वो प्रोफेशनल्स या कुछ डायरेक्ट सेलिंग एजेंट्स जो डीएसएस या डीएमएस भी जिनको बोल देते हैं, तो वो डीएसएस मार्केट के बाहर एक प्रोफेशनल फाइनेंशियल कंसल्टेंट के तौर पे काम कर रहे होते हैं। उनका काम होता है अपनी पार्टियों को जो उनके साथ जुड़ी हुई हैं उनको फाइनेंशियल कंसल्टेंसी देना और उनको लोन्स की रिक्वायरमेंट, उनकी फंडिंग की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करना। तो आप एज अ sales manager, देखिए आप relationship manager हो, sales manager हो, आपका सबसे फोरमोस्ट जॉब के अंदर क्वालिटी चाहिए वो चाहिए रिलेशनशिप बिल्डिंग की। कोई भी आपको रास्ते के मोड़ पे भी दिखे ना तो ऐसा लगे कि वो बंदा आपको जानता है। तो अगर आप मार्केट में काम कर रहे हैं, किसी भी दिल्ली में काम कर रहे हैं, जिस एरिया में भी काम कर रहे हैं, तो आपको वहां पे जाके अगर आपका bank एक्सटर्नल सोर्सिंग के लोन्स अलाउ करता है तो आप वहां के मुख्य तौर पे जितने डीएसएस हैं, जितने प्रोफेशनल्स हैं, उनके साथ जाके मिलिए, उनके साथ अपना रिलेशनशिप बिल्ड कीजिए, बातचीत कीजिए, कॉन्टेक्ट बनाइए उनके साथ, ताकि उनका और आपका एक कंफर्ट जोन बन सके। जब आपका और उनका एक कंफर्ट जोन बन सकेगा तो वे वो, वो आपको, आप उनके जो क्लाइंट्स हैं वो रेफर करना शुरू करेंगे लोन्स देने के लिए। शुरू शुरू में नहीं बनेगा, महीना दो महीने लगेगा, आपको कंटिन्यूसली उनके साथ टच में रहना पड़ेगा, कंटिन्यूसली मिलना पड़ेगा, कंटिन्यूसली उनसे फोन पे अच्छे से बात करनी पड़ेगी, तो, तो जाके आप उनके साथ एक डिसेंट रिलेशनशिप बिल्ड कर पाएंगे, तो जाके उनको एक कॉन्फिडेंस आएगा आपके ऊपर। तो जब कॉन्फिडेंस आएगा तो वो आपको लोन्स की फाइल्स देंगे, राइट। तो वो फाइल्स आप सोर्स करके bank में इनपुट कर सकते हैं, bank में लाके सबमिट कर सकते हैं, राइट। तो मेरे समझाने का पर्पज ये है, देखिए आप किसी डीएसए या किसी प्रोफेशनल से मिल रहे हैं, आप उनके साथ कोई लोन की बात कर रहे हैं कि भाई इस क्लाइंट को लोन करवा के देना है, तो मैं, मेरा इसमें क्या रोल है? देखिए आप अगर आपके पास नॉलेज नहीं है, अगर आपके पास प्रोडक्ट्स की नॉलेज नहीं है, अगर आपके पास क्रेडिट की नॉलेज नहीं है, अगर अगर आपके पास अंडरस्टैंडिंग नहीं है तो आप जब उनके साथ बात करेंगे ना तो वो बंदा सीधा सीधा समझ आएगा कि भाई ये बंदा कच्चा बंदा है, इस बंदे को काम करना नहीं आता, प्रॉपरली नॉलेज नहीं है, वो आपको गलत फ़ाइल भी रेफर कर सकता है, आपको इन्फ्लुएंस भी कर सकता है, कुछ भी हो सकता है। अगर आप एक नॉलेज बेस के साथ वहाँ पे जा, जाके उसके साथ बात करते हैं ना तो उसके ऊपर इन्फ्लुएंस पड़ता है कि यार ये बंदा दमदार है, इसके अंदर दम है, ठीक है, तो इससे कुछ बड़ी चीजें भी डिस्कस की जा सकती है, बड़े प्रपोजल्स भी डिस्कस किए जा सकते हैं। तो नॉलेज गेन करना मैं तभी समझा रहा हूं कि बहुत जरूरी है। सिर्फ एक डॉक्यूमेंट रनर बॉय की तरह भाग के सिर्फ कागज इकट्ठे लिख करके लेके आना, किसी को मैसेजेस करके खुश कर देना, रिलेशनशिप बिल्ड कर लेना, वो एक सफिशिएंट तरीका नहीं है एक प्रॉपर relationship manager या sales manager बनने का। तो यहां से आप फाइल सोर्स कर सकते हैं। उसके बाद इंटरनल सोर्सेज होते हैं। इंटरनल सोर्सेज मतलब जो बैंक के अंदर ही काम कर रहे हैं। बैंक के अंदर बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं। सबसे फर्स्ट उनके अंदर इंपॉर्टेंट होता है ब्रांचेस। जो लोकल ब्रांचेस होती हैं उन ब्रांचेस के अंदर वॉकिंग कस्टमर्स होते हैं, कस्टमर्स के बहुत सारे करंट अकाउंट्स होते हैं, सेविंग अकाउंट्स होते हैं। तो जब उन कस्टमर्स के सारे सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट्स की लिस्ट निकाली जाती है तो आप उन कस्टमर के साथ टेलीकॉलिंग करते हैं। टेलीकॉलिंग करके तो आप उनके उनसे उनकी रिक्वायरमेंट पूछ सकते हैं। तो होप्स हो कि आप उस उसमें से आपको कुछ चीजें क्लिक कर सकती हैं। या ब्रांच के अपने रिलेशनशिप के थ्रू भी कई बार कोई कस्टमर है ब्रांच में कैश जमा कराने आता है तो जो कैशियर होता है उसका एक रिलेशन बिल्ड हो जाता है, तो कैशियर बातों बातों में पूछ लेता है कि सर आपको कोई लोन की रिक्वायरमेंट तो नहीं है। तो इस तरह से ब्रांच भी सोर्स कर लेती है, तो वो आगे आपको रेफर कर देती है। पर ब्रांच आपको तभी रेफर करेगी अगर आपके पास एक अच्छा नॉलेज बेस है, आपकी पर्सनैलिटी अच्छी है, आपका बातचीत करने का तरीका अच्छा है, आपकी रिलेशनशिप बिल्डिंग स्किल अच्छी है, तो ये सब चीजें आपके अंदर होना बहुत जरूरी है। ब्रांचेस टीम है, देन ट्रेड फॉरेक्स टीम है जो कस्टमर्स की इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की ट्रांजैक्शंस को संभालती है। ट्रेड फॉरेक्स टीम के पास कस्टमर्स का बेस काफी अच्छा होता है। देन वेल्थ टीम होती है, वेल्थ टीम जो कस्टमर की इन्वेस्टमेंट्स का पोर्टफोलियो संभालती है। देन अदर डिपार्टमेंट के रेफरेंस है, मान लीजिए आप लैब डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं और आपका वर्किंग कैपिटल डिपार्टमेंट के किसी बंदे के साथ अच्छा बातचीत है, प्यार है, तो वो वर्किंग कैपिटल वाले डिपार्टमेंट वाले बंदे ने कहा कि भाई मेरे बंदे को एक लैप लोन की जरूरत है इंडिविजुअल नाम पे, हम वर्किंग कैपिटल में वो कर नहीं पाते, तो आप कर दीजिए। अगर आपके पास वर्किंग कैपिटल के डिपार्टमेंट वाले बंदे के साथ अच्छे लिंकेज होंगे तो वो आपको रेफर कर देगा, उसको याद आएगा कि भाई ठीक है, मान लीजिए आपका नाम रोहन है, तो वो बोलेगा कि हाँ भाई मैं रोहन को ही सारी फाइल देता हूँ, राइट। तो अदर डिपार्टमेंट से भी आपको इस तरह से रेफरेंसेस आ सकते हैं। तीसरा तरीका है कस्टमर रेफरल्स। जो आपका एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो बेस है, आप किसी डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं, वर्किंग कैपिटल में या लैब में, आपको एक पोर्टफोलियो हैंडल करने के लिए दे दिया आपके सुपरवाइजर ने, हंड्रेड क्लाइंट्स आपको दे दिए, आप हंड्रेड क्लाइंट्स का एक डाटाबेस निकालिए, उसमें से top twenty thirty clients value wise conduct wise choose कीजिए, उन कस्टमर्स को बोलिए कि सर हम I will like to have a cup of tea with you, उनके साथ जाके मिलिए, चाय पीजिए और उस कस्टमर के साथ एक अच्छा रिलेशनशिप बिल्ड करके, देन अगेन देखिए मैं रिलेशनशिप बिल्डिंग की बात कर रहा हूं, रिलेशनशिप बिल्ड करके उस कस्टमर को बोलिए कि सर देखिए आपका सब कुछ हमारे पास अच्छा चल रहा है, आपका ये अच्छा चल रहा है, आपका कंडक्ट अच्छा है, आप हमारे बहुत बढ़िया कस्टमर हो, आपकी कोई और रिक्वायरमेंट है, मैं वो भी फुलफिल कर देता हूँ। पर क्योंकि आपका मार्केट में नाम इतना अच्छा है, आपकी बातचीत इतनी अच्छी है मार्केट के अंदर, आप कृपया करके कोई चार पाँच कस्टमर्स, चार पाँच पार्टीज़ आप हमें रेफर कीजिए, जो आपकी ही तरह वर्दी पार्टी हो, जो आपके साथ डील करती हो, जिनके बारे में आप जानते हो, तो उन पार्टीज़ का नाम और नंबर आप हमें रेफर कीजिए, तो हम उन पार्टीज़ को भी अपने पास लेके आते हैं। तो कस्टमर अगर आपकी क्वालिटी से, आपकी रिलेशनशिप बिल्डिंग से खुश होगा, तो आपको वो चार पाँच पार्टियों के नाम और कॉन्टैक्ट नंबर बता देगा। तो उन चार पाँच पार्टियों के कॉन्टैक्ट नंबर आपको मिल गए, तो आप उन पार्टियों के पास मिलेंगे, तो आप इस कस्टमर की रेफरेंस के साथ मिलेंगे, तो आपके क्लिक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, राइट। देन तरीका होता है, लास्ट होता है सेल्फ सोर्सिंग का तरीका, कि आप अपने लिंक्स से, अपने एफर्ट्स से नए क्लाइंट्स ढूँढने का कोशिश कीजिए। As a relationship manager, as a sales manager आपको सोसाइटी में काफी ओपन अप होकर काफी वोकल रहना पड़ेगा। आपको कुछ कम्युनिटीज ज्वाइन करने करें, कम्युनिटीज में नए नए लोगों से मिले, वहाँ पे आपको बातचीत करें, अपने बारे में बताएँ, उनके बारे में जानें, तो वहाँ से आपको अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। एक मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, प्रैक्टिकल एग्जांपल। मेरा एक सेल्स कॉलीग था, तो जब वो एक क्या क्या हुआ कि मैं और, और वो एक क्लाइंट की विजिट करके बाहर निकल रहे थे, तो रास्ते में क्या हुआ कि एक बहुत बड़ा फैक्ट्री यूनिट उसने देखा रास्ते में, तो बिल्डिंग बड़ी अच्छी लग रही थी, बहुत सुंदर बिल्डिंग थी, तो बोर्ड बोर्ड लगा हुआ था। तो उसको लगा कि यार ये फैक्ट्री तो बड़ी अच्छी लग रही है, तो ठीक है कोई बात नहीं, मैं इसको ट्राई करता हूँ। उसने क्या किया, वो बैंक में वापस आया, उसने उसका नाम नोट कर लिया, बाहर फैक्ट्री के बाहर बोर्ड लगा हुआ था, नाम नोट करके उसने गूगल पे उसका नाम सर्च किया, नाम सर्च करके उसने उसका कॉन्टैक्ट नंबर निकाला, कॉन्टैक्ट नंबर निकाल के उसने उसको रैंडमली कॉल कर दिया कि सर ऐसे करके मैं इस बैंक में काम कर रहा हूँ, मेरा ये डिपार्टमेंट है और मैं ऐसे करके फंडिंग करता हूँ, तो आपकी कोई रिक्वायरमेंट हो तो हम रास्ते से गुजर रहे थे, आपके साथ वाले ही फैक्ट्री वाले को हमने फंडिंग दी है, तो गुजर रहे थे तो हमने हमें आपकी फैक्ट्री अच्छी लगी, तो हमने सोचा कि चलो आपसे बातचीत करके देख ले। बाई चांस की बात है कि वो अपॉर्चुनिटी क्लिक कर गई, वो कस्टमर बाई चांस इंटरेस्टेड ही था बैंक चेंज करने के लिए, और क्योंकि मेरा सेल्स गाय भी एक अच्छे बैंक से था तो उसने बुला लिया उसको कि भाई आजा फटाफट हम बात कर लेते हैं। तो बात की, वो वाकई में वो कस्टमर बहुत अच्छा निकला, और मैंने और उस आरएम ने उस कस्टमर को फंड किया चार करोड़ रुपए का। तो आप देखिए कि कैसे उस फंडिंग कैसे निकल आती है ऑन लिंक्स और ऑन एफर्ट्स के साथ। इंडस्ट्री की एक कम्युनिटी बनी होती है, जैसे चैम्बर ऑफ कॉमर्स बना होता है, कोई जैसे ऑटो लोन्स, ऑटो पार्ट्स वाले सेगमेंट है तो एक ऑटो पार्ट्स की एक कम्युनिटी बनी होती है लोकल शहर की, तो उस कम्युनिटी की बुकलेट होती है। तो अगर आप उस कम्युनिटी में किसी प्रधान से, किसी सेक्रेटरी से अगर आप रिलेशनशिप बिल्ड कर पाते हैं तो एक बुकलेट मिल जाती है। तो उस बुकलेट में जितने भी उस इंडस्ट्री में काम करने वाले बंदे होते हैं उनके नाम और कॉन्टैक्ट नंबर पता सब कुछ लिखा होता है। तो आप अपने किसी सीपीए को लगाइए, ऑफरोल एम्प्लॉय को टेलीकॉलिंग करनी स्टार्ट करवा दीजिए। तो इस तरह से आप सेल्फ सोर्सिंग भी करके निकलवा सकते हैं। मैं ये मानता हूँ कि जो relationship manager सेल्फ सोर्सिंग से काम निकाल सकता है ना, वो सही मायने में बहुत अच्छा relationship manager है। मैंने अक्सर जो relationship manager या sales manager को देखा है वो हमेशा डिपेंडेंट रहते हैं कि यार डीएसए ने फाइल नहीं दी, यार ब्रांचेस ने हमें फ़ाइल नहीं दी तो हम क्या करें, हमारा बिज़नेस नहीं हुआ। वो इन चीज़ों के ऊपर मेहनत नहीं करते, इन चीज़ों पे मेहनत नहीं करते। कस्टमर रेफरेंसेस तब आएँगे जब आपके कस्टमर के साथ रिलेशनशिप स्ट्रांग है। सेल्फ सोर्सिंग सोर्सिंग से तब कर पाएँगे जब आपकी मार्केट में वोकल आप मार्केट में है, आपका रिलेशनशिप स्ट्रांग है, आपकी बोलने की कला अच्छी है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी है, तभी निकल पाएँगे। वो इसेंशियल स्किल है relationship manager और sales manager profile के लिए। तो अगर आप ये नहीं कर पा रहे तो दैट मीन्स आप एक उस क्वालिटी की अपने आप को वो आपने बढ़ावा नहीं, बढ़ा नहीं पाए जिस क्वालिटी का आपको होना चाहिए। देखिए, मैं बार बार बोलता हूँ कि कम्युनिकेशन स्किल होनी अच्छी होनी चाहिए। देखिए, कम्युनिकेशन स्किल भी कहाँ से आती है? अगर आपके पास एक बेस है नॉलेज का, अगर आपके पास नॉलेज है, चीजों के बारे में आपको पता है, अगर कोई बंदा एक चीज पूछे तो आप आगे से दस चीजें उसको बता सकते हैं, ठीक है, तभी नॉलेज आती है, तभी कॉन्फिडेंस आता है, तभी आप किसी से बात करते हैं तो आपकी बात में वजन आता है, तभी आप एक की चार बातें सुना सकते हैं, राइट। तो नॉलेज लेना बहुत जरूरी है। मैं अगेन इस बात को रिपीट कर रहा हूं। जो sales manager और relationship manager की प्रोफाइल होती है, बहुत लोगों को ये कंफ्यूजन रहता है कि ये टारगेट बेस्ड प्रोफाइल है या नहीं है। देखिए, जरूर ये 100% टारगेट बेस्ड प्रोफाइल होती है और मंथ ऑन मंथ आपको टारगेट दिए जाते हैं। कई banks, कई banks क्या, मोस्टली banks जो है वो वैल्यू वाइज आपको टारगेट देते हैं कि भाई आपको 10 करोड़ का नंबर करना है पर मंथ, आपको 5 करोड़ का नंबर करना है पर मंथ। वो bank to bank, location to location vary कर सकता है, राइट। कई banks वैल्यू के साथ नंबर्स का टारगेट भी देते हैं कि आपको 10 करोड़ तो करना ही करना है, पर कम से कम आपको 5 फाइल्स करनी करनी है, 5 फ्रेश कस्टमर्स आपको लेके आने ही आने हैं। कई लोग इस तरह से भी आ, करते हैं, कई लोग दोनों का मिक्स चलाते हैं कई banks. तो वो डिपेंड करता है कि आप कौन से बैंक में किस तरह से काम कर रहे हो, तो वो हर एक बैंक का अपना अपना अलग अलग मेथड होता है और टारगेट अचीवमेंट के ऊपर हर एक बैंक का एक इंसेंटिव का, बोनस का सिस्टम भी रहता है sales manager, relationship manager profile पे, जो कि क्रेडिट प्रोफाइल या किसी और बैक एंड प्रोफाइल्स के ऊपर नहीं दिया जाता, राइट। तो जब आप सोर्सिंग करने जाते हैं तो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है ये चीज कि कस्टमर की रिक्वायरमेंट को समझना, कस्टमर को क्या लोन की रिक्वायरमेंट है, कौन सा वर्किंग कैपिटल में है तो कौन सा प्रोडक्ट उसको सुटेबल रहेगा, क्या चीज उसको सही बैठेगी, कितना लोन उसके लिए सही बैठेगा। कस्टमर की रिक्वायरमेंट को अच्छे से समझना आपकी ड्यूटी है और कस्टमर की वर्थ को समझना भी आपकी ड्यूटी है, क्योंकि कस्टमर तो लोन लेने के लिए हर तरह का आपको कॉल करेगा। ऐसा नहीं है कि आप किसी मर्जी कस्टमर की फाइल उठा के ले आओ और आके बैंक में सबमिट कर दो। ऐसा करना कोई बहुत अच्छा एक साइन नहीं है आपके लिए, क्योंकि अगर कल को कोई गलत केस सैंक्शन हो गया तो उसकी गाज भी आपके ऊपर ही गिरती है, कलेक्शन भी आपको ही करनी होती है, राइट। तो कस्टमर अच्छा वर्दी है या नहीं है, उसका मार्केट फीडबैक आपको चेक करवाना, उसकी फाइल उठाने से पहले उसका मार्केट फीडबैक चेक करवाना, ये भी आपकी ड्यूटी है। उसका सेटअप विजिट करना, उसकी, उसका कहाँ पे घर है, कहाँ रहता है, कौन सी गाड़ी चलाता है, कौन सा कितनी नेटवर्थ है उस बंदे की, ठीक है, कौन कौन है फैमिली में, कोई फैमिली में कोई झगड़ा तो नहीं है, बिजनेस में कोई डिस्प्यूट तो नहीं है, कोई बिजनेस में कोई दिक्कत तो नहीं है। प्रॉपर ये थोरो एनालिसिस मार्केट का करना आपकी ड्यूटी है, ताकि एक अच्छा कस्टमर ही बैंक के पास ऑनबोर्ड हो पाए। तो ये काम आपको सोर्सिंग के टाइम पे ही करना है, राइट।
देन आ जाता है सैंक्शन का पार्ट। जब आपने अपने आप को सेटिस्फाई कर लिया कि ये customer की जो रिक्वायरमेंट है ये मैं फुलफिल कर सकता हूं, ये मेरा bank कर सकता है, मेरा ही डिपार्टमेंट कर सकता है और हम इसके एबल हैं क्योंकि उसकी प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन अच्छी है, उसके फाइनेंशियल्स माइट भी डिसेंट होंगे, यूनिट अच्छा है, मार्केट फीडबैक अच्छा है, तो ये एक गुड टू गो customer है, वर्दी customer है। तो तो फिर आप customer को लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट दीजिए कि सर आपको ये कागज हमें सबमिट करने पड़ेंगे लोन सैंक्शन करवाने के लिए। तो वो कलेक्शन करके डॉक्यूमेंट्स की आप सारे के सारे document, as a good relationship manager कौन होता है जो सारे के सारे डॉक्यूमेंट वन शॉट में, वन शॉट में एक ही लिस्ट पूरी कंप्लीट करके with self sign, with OSVs, with clear images, सब कुछ करवा के वन शॉट में सबमिट करे। इसको हम बोलते हैं एफटीआर फाइल करना। एफटीआर फाइल मतलब होता है फर्स्ट टाइम राइट। एक होता है एफटीआर, एफटीएनआर मतलब फर्स्ट टाइम नॉट राइट। तो जो गुड sales manager होता है वो एफटीआर फाइल लॉगिन करता है, मतलब फर्स्ट टाइम राइट, मतलब जिसकी फाइल में कोई पेडेंसी नहीं निकलती, फाइल आई तो एकदम से लॉगिन हो गई, राइट। एफटीएनआर फाइल वो होता है जो वीक sales manager होता है कि वो सिर्फ उसको ये समझ ही नहीं आता कि डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से कलेक्ट करने हैं customer से, वो आधे अधूरे डॉक्यूमेंट उठा के ले आता है, आके क्रेडिट टीम को सबमिट करता है, क्रेडिट टीम पेडेंसिया लगाती है, तो फिर वो वो पेडेंसिया वाले डॉक्यूमेंट कलेक्ट करने चला जाता है customer के साथ, ठीक है। उन पेडेंसिया वाले डॉक्यूमेंट में भी सत्तर परसेंट ले आता है, तीस परसेंट छूट जाते हैं, फिर क्रेडिट टीम क्वेरी लगाती है, फिर वो तीस परसेंट कलेक्ट करने जाता है, फिर लाके customer फिर क्रेडिट टीम को सबमिट करता है, फिर जाके उसकी फाइल लॉगिन होती है। तो इतने में वो तीन बार customer के पास जाके डॉक्यूमेंट कलेक्ट कराया और customer मीनवाइल इरिटेट हो गया, टाइम भी वेस्ट हुआ, customer भी इरिटेट हो गया कि भाई आप बार बार डॉक्यूमेंट ही मांगे जा रहे हो। फिर वो जो relationship manager sales manager होते, होते हैं कि अपनी स्किन सेव करने के लिए ये बोल देते हैं कि भाई ये क्रेडिट टीम ने मांगे थे, क्रेडिट टीम के डॉक्यूमेंट है, क्वेरी आई थी उसके डॉक्यूमेंट है। तो भाई आप क्लियर कम्युनिकेशन रखो ना क्लाइंट के साथ, क्लियर कम्युनिकेशन रखोगे तो क्लाइंट भी समझेगा कि ये चीजें चाहिए, ये चीजें नहीं चाहिए, राइट। तो एफटीआर फाइल के ऊपर फोकस कीजिए। तो वो सबमिट करनी है क्रेडिट टीम को सारे डॉक्यूमेंट लगा के, वन शॉट में कंप्लीट डॉक्यूमेंट सेट। देन आपको क्रेडिट टीम के साथ फॉलोअप करना है। बहुत अग्रेसिव भी मत कीजिए, मैं खुद क्रेडिट टीम से हूं कि एक एक घंटे बाद ही फोन करने लग जाओ, ऐसा मत कीजिए। मतलब ठीक है फॉलोअप लीजिए। आप फॉलोअप करने का मतलब होता है कि देखिए क्रेडिट टीम के पास में बहुत काम होते हैं, तो उनको फॉलोअप करने का मकसद ये होता है कि आपका केस वो टाइमली देख सके, क्योंकि क्लाइंट को टाइमली डिसीजन देना बहुत ज्यादा जरूरी है। आजकल इतना ज्यादा कंपटीशन है बैंकिंग सेक्टर के अंदर, अगर आपने दो दिन भी केस डिले कर दिया, इतने में ही कोई दूसरा bank उसको सैंक्शन करके चला जाएगा और आप पीछे छूट जाएंगे। तो जितना क्विक डिसीजन आप दे सकेंगे उतना ही बेहतर है। तो उसके लिए आपको क्रेडिट टीम से कंटिन्यूसली लाइजनिंग रखनी पड़ेगी कि सर मेरा केस देख लीजिए, मैम मेरा केस देख लीजिए, और आप अपनी क्वेरीज जितनी जल्दी हो सके हमें सबमिट कीजिए।
जब उन्होंने क्वेरीज सबमिट कर दी तो आप क्लाइंट से मीटिंग करवाइए, उन क्वेरीज को रिजॉल्व करवाइए, जिसके बारे में मैंने आपको लास्ट वीडियो में समझाया था। उन क्वेरीज को अच्छे से समझें, क्लाइंट की मीटिंग करें, खुद भी समझें, क्रेडिट की मीटिंग जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी मीटिंग करवाएँ और उन क्वेरीज को रिजॉल्व करवाएँ, राइट। उन क्वेरीज को रिजॉल्व करवाने के बाद अगर क्रेडिटर ने बोला कि भाई मेरे को ये डॉक्यूमेंट्स और चाहिए अपना प्रपोजल कंप्लीट करने के लिए, तो उन सारे डॉक्यूमेंट्स को कलेक्ट करें और टाइमली सबमिट करें और वन शॉट में ही कलेक्ट करें, टू एंड फ्रो ना मत करते रहें। और कई sales manager relationship managers को मैंने बोला है, देखा है कि जैसे मैंने क्रेडिट क्वेरी में पाँच डॉक्यूमेंट मांगे तो उनका क्या काम होता है, कस्टमर को कम्युनिकेट कर दिया कि सर ये पाँच कागज चाहिए, कस्टमर ने मेल सेंड कर दिया और मेल चक के हमें क्रेडिट टीम को फॉरवर्ड कर दिया, खोल के देखा तक नहीं कि डॉक्यूमेंट सही सबमिट किया है या नहीं किया। भाई ये क्वालिटी क्या ऑफर कर रहे हो, ये क्वालिटी से तो काम कभी भी नहीं होता। आप अपनी क्वालिटी जितनी इंप्रूव करोगे उतना ही आपके लिए अच्छा है, राइट, और उतना ही बैंक के लिए अच्छा है। तो उतना ही केस आपका डिले होगा जितना आप टू एंड फ्रो करोगे, जितना आप डिले करोगे, जितना आप मीटिंग करवाने में, रेजोल्यूशन करवाने में डिले करोगे, उतना ही क्रेडिट वाला दूसरे केसेस में उलझता जाएगा और आपके केस को भूल जाएगा, राइट। तो वो चीज होती है। कई बार इसमें ये सिनेरियोज भी होता है कि अगर आप क्रेडिट टीम को बहुत ज्यादा टाइम इन्वेस्ट करने के लिए दे देंगे केस के ऊपर, तो वो और ज्यादा घुसता है केस के अंदर, तो और ज्यादा घुसेगा तो और क्वेरियां निकालेगा, तो कहीं ना कहीं केस आपका खराब हो जाएगा। तो सारी क्वेरीज रिजॉल्व करने के बाद केस को अपने सैंक्शन करवाइए, राइट। तो ये तीसरा काम, दूसरा काम हो गया। देन काम आता है आपका डिसबर्समेंट का। डिसबर्समेंट मतलब क्लाइंट के खाते में पैसे डालने। उसके लिए क्या होगा, क्रेडिटर ने केस को सैंक्शन कर दिया, अब आपका काम शुरू होता है। अब ये सेकंड स्टेप में तो मेजर काम क्रेडिट का ही था, अब आपका काम शुरू होता है। अब आपने वो सैंक्शन, सैंक्शन जो आया है उसकी सैंक्शन लेटर बना के क्लाइंट के पास जाना है कि सर देखिए हमने आपका लोन पास कर दिया। अब क्लाइंट को आपको कन्विंस करना है कि सर मेरे से लोन ले लीजिए, मेरी सैंक्शन को एक्सेप्ट कर लीजिए, क्योंकि क्लाइंट के इसमें भी बहुत सारे नखरे होते हैं, क्योंकि वो रेट को लेके नखरे करता है, चार्जेस को लेके नखरे करता है कि मैं ये रेट नहीं दूँगा, ये चार्जेस नहीं दूँगा, मेरे को तो ये लोन अमाउंट चाहिए, वो लोन अमाउंट चाहिए, मैं ये प्रॉपर्टी नहीं दूँगा, या मैं इसके अंदर मेरे को ये फैसिलिटी और चाहिए। तो वो सारे नखरे होते हैं। कई बार क्लाइंट कहता है कि मेरे को दूसरा बैंक ये दे रहा है, वो दे रहा है, तो यहाँ पे आपका कन्विक्शन का रोल शुरू होता है, यहाँ पे आपकी क्वालिटी ऑफ कम्युनिकेशन शुरू होती है कि आपने कस्टमर के ऊपर अपना इंप्रेशन कैसे बनाया था, आपने अपना, अपने आप को प्रोजेक्ट कैसे किया था, आपने अपने बैंक का इंप्रेशन कैसे बनाया था। अगर आप कस्टमर को अच्छे से इंप्रेस कर पाए थे सोर्सिंग के टाइम पे, तो कस्टमर जल्दी ही आपसे कन्विंस हो जाएगा। तो उसको कन्विंस कीजिए कि अपनी सैंक्शन को वो एक्सेप्ट करे, सैंक्शन लेटर के ऊपर साइन करे, प्रोसेसिंग फीस कलेक्ट कीजिए उससे, प्रोसेसिंग फीस को डेबिट करवाइए। और अगर उसने कोई मॉडिफिकेशंस बोली हैं तो जहाँ तक आपका बैंक अलाउ करता है उन मॉडिफिकेशंस को, तो उन मॉडिफिकेशंस को करवा के दीजिए उस क्लाइंट को, राइट। रेट की फाइनलाइजेशन करवाइए, कन्विंस कीजिए क्लाइंट को कि ये रेट, ये चार्जेस हैं। देखिए रेट जो होना चाहिए वो फेयर होना चाहिए। कई sales manager या relationship manager को मैं देखा है कि सिर्फ रेट के ऊपर वो खेलते हैं क्लाइंट के साथ कि सर हम ये रेट दे देंगे, वो रेट दे देंगे। भाई बैंक की प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में भी तो आपको सोचना है ना कि बैंक अच्छा प्रॉफिट कमाए।
अग्रेसिव रेट से आप क्लाइंट को कन्विंस करके लेके आ रहे हैं कि कई sales manager देखिए कैसे कन्विंस करते हैं कि सर आपकी प्रॉपर्टी छोड़ देंगे, रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी छोड़ देंगे, सर आपका रेट आधा कर देंगे। वो एक प्रॉपर कन्विंस करने का तरीका नहीं है, ठीक है, वो एक फैक्टर होता है क्लाइंट को कन्विंस करने का, बट सबसे बड़ा फैक्टर आपको क्लाइंट को कन्विक्शन का होना चाहिए। बैंक की सर्विसेज के ऊपर आपको पिच करना चाहिए, आपको ये करना चाहिए कि आपको जो दूसरे बैंक में टोटलिटी में जो सर्विस के ऊपर जो चार्जेस पड़ रहे हैं, जो आपको हेजिटेशन हो रही हैं, जो आपको दिक्कतें आ रही हैं, वो यहाँ पे कैसे सॉर्ट आउट होंगी। रेट का भी बेनिफिट ऑफ कोर्स हम आपको करवा के देंगे, चार्जेस का बेनिफिट ऑफ कोर्स हम आपको करा के देंगे, बट वो रेट और charges will be fair to bank as well as you. हमारे बैंक के लिए भी फेयर होना चाहिए कि बैंक भी कुछ कमाए और आप भी कुछ कमाए, ठीक है, तो दोनों एंड पे वो चीज चलनी चाहिए। तो जब customer कन्विंस हो गया तो सारे के सारे डिसबर्समेंट डॉक्स उससे साइन करवाइए। देन अगेन इसमें भी एफटीआर और नॉन एफटीआर का कंसेप्ट आ जाता है, इसमें भी एफटीआर और नॉन एफटीआर का, क्योंकि सारे डॉक्यूमेंट्स आपको साइन करवा के ऑपरेशंस डिपार्टमेंट में सबमिट करने होते हैं डिसबर्समेंट करवाने के लिए। तो ऑपरेशंस डिपार्टमेंट में अगर आप एफटीआर फाइल लॉगिन करते हो वन शॉट राइट, तो बहुत अच्छा लगता है, काम जल्दी हो जाता है। एफटीएनआर फाइल लॉगिन करोगे टू एंड फ्रो होगा, customer भी इरिटेट होगा, आप भी इरिटेट होगे, आपका ऑपरेशन डिपार्टमेंट भी इरिटेट होगा। उसको सबमिट कीजिए ऑपरेशंस को, राइट। लीगल क्लियर करवाइए, वैल्यूएशन क्लियर करवाइए प्रॉपर्टीज की, ये बहुत इंपॉर्टेंट टास्क है, बहुत ही कम्बरसम टास्क है। इसके ऊपर अगर आप, जब आप इसके ऊपर तो आप फोकस यही इसी स्टेज से करना शुरू कर दीजिए। जब आपको पता चल गया कि क्वेरीज इस नेचर की हैं कि रिजॉल्व होके आपका केस सैंक्शन हो सकता है, तो आप लीगल वैल्यूएशन का काम उसी स्टेज पे शुरू कर दीजिए, एडवांस में शुरू कर दीजिए, राइट। देन बस लिमिट सेटअप करवाइए और उसके खाते में पैसे ट्रांसफर कीजिए, जो भी कंडीशंस है उसके हिसाब से कंडीशंस को कंप्लाई करवा के, राइट। तो ये डिसबर्समेंट का काम है आपका। देन होता है after sale service. After sale service में क्या है, अब आपने किसी customer को ऑनबोर्ड कर लिया, डिसबर्समेंट कर दिया, अब वो आपका customer बन गया, ठीक है। तो अब आपके customer, अब आपका बैंक का customer है, तो क्योंकि आप कोई लैब डिपार्टमेंट में है, वर्किंग कैपिटल डिपार्टमेंट में है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप सिर्फ अपने डिपार्टमेंट की चिंता करेंगे। देखिए, जो sales manager या relationship manager होता है वो एक बैंक का फेस होता है, customer के लिए वही बैंक है, राइट। तो आपको 360 डिग्री रिलेशनशिप बिल्ड करना है customer के साथ। आप customer को बोलिए कि सर आप, हमने आपको लोन दे दिया, पर आप भी तो हमें कुछ दीजिए। आपके करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट कहाँ चल रहे हैं वो सारे हमारे पास ट्रांसफर कीजिए। आपकी एफडीआर जहाँ पे चल रही है आप एफडीज हमें दीजिए, इंश्योरेंसेज हमसे करवाइए। आपकी कोई ऑटो लोन की रिक्वायरमेंट है, आपकी कोई हाउसिंग लोन की रिक्वायरमेंट है, आपकी कोई क्रेडिट कार्ड की रिक्वायरमेंट है, मैं आपको कंसर्न्ड बंदे से मिलवाता हूं, मैं आपको बेनिफिट करा के देता हूं। आप अदर लोन्स भी मेरे से अवेल करवाइए, या आपका किसी और बैंक के पास अगर हाउसिंग लोन चल रहा है या ऑटो लोन या बीएल कुछ भी चल रहा है, लैब चल रहा है, तो आप मेरे बैंक में ट्रांसफर कीजिए वो, ठीक है। आप अपनी म्यूचुअल फंड्स की इन्वेस्टमेंट्स, कोई भी आपकी इन्वेस्टमेंट्स हैं, तो आप डीमैट अकाउंट वो सारे मेरे पास लेके आइए, या आपकी कोई और एनी अदर रिक्वायरमेंट है तो वो सारी रिक्वायरमेंट्स आप मुझे बताएँ। मैं एज अ सिंगल बैंकर आपको 360 डिग्री आपको सॉल्व करके दूँगा सारी चीज़ें राइट तो 360 डिग्री बिल्ड कीजिए और बहुत सारे बैंकों में Relationship Managers को इस चीज़ के टारगेट भी होते हैं, क्योंकि कायदे से तो ये काम खुद ही करना चाहिए। अगर नहीं भी करते तो दूसरे bank, काफ़ी बैंकों ने Relationship Managers को एसेट के अलावा कासा का एफडी का इंश्योरेंस का अदर लोन्स का इन्वेस्टमेंट्स का ये टारगेट दिए होते हैं कि आप ये अपने एग्जिस्टिंग customer से एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो से करवा के दीजिए राइट देन जो आपको मैंने फ़र्स्ट स्टेप में बताया था, उससे रेफरल निकालिए। अब आप बोलिए customer को, सर, हमने आपका काम करवा दिया। सर, अब चार पाँच customer मैं आपसे नाम और नंबर लेके उठूँगा आज। आज आपके पास चाय पीने आ रहा हूँ और चार पाँच customer का नाम और नंबर लेके उठूँगा, उसके बिना मैंने उठ के जाना नहीं है आपके पास से, ठीक है? तो लेके उठना ही उठना है। जो customer को आपने फंड किया, उसका कंडक्ट ज़रूर चेक करें। ऐसा मत हो कि उसको पैसा देके भूल गए। कंडक्ट ज़रूर चेक करें कि भाई वो चर्निंग हमारे पास कर रहा है, नहीं कर रहा, कंडक्ट ठीक चला रहा है, चला, नहीं चला रहा, उसकी कोई मार्केट में बैड न्यूज़ तो नहीं आ गई, कोई मार्केट फीडबैक खराब तो नहीं आ गया। तो ओपन रखिए अपनी आईज और ईयर्स, राइट? कोई पेंडिंग कंप्लायंसेस थे आपके, कोई डेफरल दिए थे डिसबर्समेंट के टाइम टाइम पे, उन पेंडिंग कंप्लायंसेस को क्लियर करवाएँ। customer को सेटिस्फाइड रखें, customer को किसी भी तरह की दिक्कत ना आने दें। customer satisfaction का मतलब ये नहीं है कि customer ने जो बोला वो सब पूरा कर दिया। अब कल ही की बात है, कल मैं किसी customer के साथ बात कर रहा था, वो customer अपना इंटरेस्ट डिले से सर्व कर रहा था, तो मैं उस customer को गाइड कर रहा था कि अपना अपना इंटरेस्ट टाइम पे सर्व कीजिए। तो customer ने मेरे को <laughs> बोला कि सर आप सीनियर हैं तो मेरे को स्टॉक स्टेटमेंट सबमिट करने में बड़ी दिक्कत आती है, आपका bank हर महीने की सेवन्थ को स्टॉक स्टेटमेंट माँगता है, पर मेरा अकाउंटेंट महीने के पहले बीस दिन, मेरा पार्ट टाइम अकाउंटेंट है, पहले बीस दिन वो बिजी होता है, उसको जीएसटी की रिटर्न्स फाइल करनी होती हैं, तो आप मेरी स्टॉक स्टेटमेंट की डेट चेंज करवा के बीस तारीख कर दीजिए। मैंने उसको बड़े पोलाइटली आंसर किया कि सर देखिए हमारे पास हजारों कस्टमर्स हैं, छोटे बड़े हर तरह के कस्टमर्स हैं, तो हर एक customer बीस, हर एक customer के अकाउंटेंट या customer खुद बीस तारीख तक जीएसटी फाइल करते हैं, बट आज तक हमारे पास किसी भी customer ने ये रिक्वेस्ट नहीं किया। और अगर मैं पूरा का पूरा सिस्टम सिर्फ एक customer की वजह से चेंज करवाता हूं तो बहुत ज्यादा कॉस्ट आती है bank की भी। तो मैं इस तरह, आप खुद सोचिए कि मैं ये चीज कैसे करवा सकता हूं एक सिंगल customer की रिक्वेस्ट के बेस पे। तो वो बड़े पोलाइटली मैंने बड़े अच्छे तरीके से उसको समझा के कन्विंस किया, वो समझ गया इस चीज को, ठीक है। तो customer satisfaction का मतलब ये नहीं होता कि आप customer की हर बात माने, आप अपने bank के कायदे में, अपने bank के दायरे में रहते रहते उसको कैसे सेटिस्फाई करेंगे, ये आपकी कला है, ये आपको देखना है, राइट। उसकी डे टू डे रिक्वायरमेंट, कोई चेक क्लियर नहीं हो रहे, वर्किंग कैपिटल में होता है ये, उसको कोई टीओडी या एडहॉक की रिक्वायरमेंट है, कुछ और उसको दिक्कत लग रही है, नेट बैंकिंग में दिक्कत लग रही है, तो कंसर्न डिपार्टमेंट से मिलवा के उसकी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करवाएँ।
वर्किंग कैपिटल में टाइमली रिन्यूअल्स या एनहेंसमेंट रिक्वेस्ट है, वो उसकी फुलफिल करवाएँ राइट तो ये आफ्टर सेल सर्विस का आपको ध्यान रखना है। देन की पॉइंट्स जो मेरे कुछ अपने सोचने के तरीके हैं, वो मैंने लिखे हैं। जब भी relationship manager एक बड़ा ही ट्रिकी सेगमेंट हो जाता है, क्योंकि टारगेट बेस्ड profile है तो खुद का भी लालच आ जाता है कि टारगेट पूरा करना है, ऐसे करना है, वैसे करना है। पर bank के इंटरेस्ट को हमेशा आगे रखिए और हमेशा हमारे bank के जो सीनियर टॉप मोस्ट लोग हैं, वो बड़ी एक अच्छी बात बोलते हैं कि तराजू में जब केस को तोला जाता है ना, जब तराजू में केस को तोला जाता है तो अगर फिफ्टी फिफ्टी केस है, अगर किसी तराजू में केस को तोला गया तो अगर वो फिफ्टी फिफ्टी केस है फिफ्टी परसेंट प्रोज हैं फिफ्टी परसेंट कॉन्स हैं then benefit of the doubt should always go to the bank benefit of the doubt should always go to the bank यानी कि उस केस को छोड़ दीजिए, करने का कोई फ़ायदा नहीं है राइट तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें। 360 डिग्री रिलेशनशिप जो आपको बिल्ड करना है, वो अकेला यहाँ पे बिल्ड नहीं करना customer के साथ, आपको इंटरनल भी बिल्ड करना है अपने विद इन द bank आपके विद इन द bank बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं। ऑपरेशन डिपार्टमेंट है, क्रेडिट डिपार्टमेंट है, लीगल वाले हैं, वैल्यूएशन वाले हैं, ब्रांच वाले हैं, दूसरे डिपार्टमेंट, दूसरे लोन के डिपार्टमेंट्स वाले हैं, ट्रेड टीम वाले हैं, वेल्थ टीम वाले हैं, प्रीवी वाले हैं, छत्तीस तरह के डिपार्टमेंट है, बैक एंड सेंट्रलाइज्ड टीम है, छत्तीस तरह के डिपार्टमेंट है। मैंने कई sales manager, relationship managers का ट्रेंड देखा है कि भाई कोई काम नहीं कर रहा, एस्केलेशन कर दो, गंदी सी मेल डाल दो उसके खिलाफ, ऐसे करके भाई डालते रहो, डाल दोगे आप, कोई दिक्कत नहीं है, पर ये याद रखिए आपको काम करवाने उन्हीं से ही आना है बार बार, और किसी ना किसी दिन आप जब बैक फुट पे हुए ना और वो जब फ्रंट फुट पे हुआ, तो अगर कोई बंदा ईगो पे ले गया तो वो आपका काम खराब कर सकता है। तो ये चीज देखिए होती है, देखिए होना ये चीज देखिए ईगो पे लेके काम करना होता गलत है, पर मैं ये कहता हूं कि ह्यूमन नेचर होने की वजह से ये चीज देखने में आती है, राइट। और अगर आपका ऐसे फीडबैक रहा, अगर आप सबसे लड़ लड़ के काम करवाने लग गए, तो इसमें आप ही का नुकसान है, क्योंकि चारों तरफ अगर आपका फीडबैक खराब हो गया ना, तो आपके दो केस तो निकल जाएंगे, चार केस तो निकल जाएंगे, दो महीने, चार महीने, छह महीने आप काम करवा लेंगे, बट सातवें महीने तो आप खुद ही आपके पास वो चीज बैकफायर करेगी करेगी। बैलेंस आपको मेंटेन करना है customer relationship में और एक bank के हित के बीच में, जो मैंने आपको यहाँ पे समझाया, दोनों के बीच में बैलेंस मेंटेन करना है। सिर्फ customer की भी नहीं सुननी, सिर्फ bank की भी नहीं सुननी। जहां पे customer की रिक्वायरमेंट जेन्युइन है और अगर आपका आपके bank में कोई कमी है तो कोशिश कीजिए कि bank के अंदर टॉप लेवल तक आप अपनी बात पहुंचा सकें कि भाई ये चीज हमें चेंज करने की जरूरत है ताकि मार्केट में हम अच्छा business कर सकें। करेक्ट गाइडेंस देना आपके customer को और अपने इंटरनल bank में customer के बारे में देना इंटरनली, वो दोनों आपके लिए बहुत जरूरी है। और आगे होके केस की ओनरशिप लेना वो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। एंड लास्ट एंड फॉरमोस्ट चीज कलेक्शन।
अगर आपका कोई केस खराब हो जाता है तो उस केस के ऊपर कलेक्शन करने कि क्लाइंट को समझाने, क्लाइंट को कन्विंस करने, कंडक्टर मेंटेन करने के लिए या उसकी ई एम आई रिकवर करने के लिए, ये भी एक पार्ट एंड पार्सल है sales manager और relationship manager की profile का। तो मैंने आपको समझाना चाहा इस profile के बारे में, जहां तक हो सका मैंने काफी पॉइंट्स को टच बेस बनाने की कोशिश की है। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे, ये जानने की कोशिश करेंगे कि जब आप फर्स्ट टाइम customer से मिले तो क्या बेसिक बातें उससे पूछें। तो नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you very much.